कुछ जाने अन जाने में हम ऐसे काम कर देते हैं जिससे कि हमारे जीवन पर, हमारे ग्रहों पर बहुत बुरा प्रभाव परता है कैसे वो कारें ना करें, कौन से वो कारें हैं जो हमें कभी नहीं करने चाहिए इसके साथ साथ परवरिष्टे, पापकी राशी, जर्म दिन, आज का एक खुबसुरत विचार, शुबह शुब समय उस हब तो रहे गई मुशह परबाद शुरू करते हैं कभी भी आपको जमीन पर कुछ गिरा मिले, जो आपका नहीं है चाहें ये कितना भी क्यमती क्यों नहों, उसे आप उठाकर अपने लिए इस्तमाल मत कीजिए कई बारी ऐसा होता है, कि हम जा रहे हैं, किसी का को सोना, चांदी, पैसा गिरा हुआ मिल जाता है वो हमारा नहीं है, और उसका इस्तमाल करने से ब्रश्पती बुरा फल देता है, राहु बुरा फल देता है सूरे भी अच्छा फल नहीं देता, नुकसान देता है तो इसलिए कभी भी आपको जमीन पर ऐसी कोई चीज गरी हुई मिल जाए अंदर से आपका लालाच आपकी च्छा जवर्दस्ट जोर बारेगी, लेकिन उसे उठा कर रख ले कोशिश करें, जिसका हो उस तक पहुँचा दे अगर ऐसा नहीं हो पा रहा है, तो उसको किसी जरूरत मन को दे दे लेकिन उसका खुद इस्तमाल ना करें, वो आपकी नहीं है दूसरी बात, यदि आपके घर में बहुत सारी चीटिया हो गई है तो इन और खास्तोर से लाल चीटिया और ये लाल चीटिया आपकी किछिन में हर जगा घूमने लग रही है, हर जगा घूमती चली जा रही है, तो आपको एक कारे करना है, उन्हें घूमने से रोकना है, उन्हें घूमने ना दे क्या करिए हल्डी डाल दीजे या आजकल बहुत सारी चीजे बाजार में आ रही हैं जो नहें रोक सकती है तो उन्चीजों का उप्योग कीजे या फिर उनके इर्दगर्ण हल्डी छिटकना शुरू कर दीजे और जिन छेदों से वह निकलती है उन छेदों में हल्दी थूस दीजी वो भाग जाएंगे लेकिन आप उनको ऐसे ही घुमने मत दीजे वो नुकसान दे सकती है वो शरीर को नुकसान दे सकती है ठीक है एक कारे हम आजकल बहुत खुल के करने लगे हैं और वो कारे क्या है और वो भी हमारे पास प्रभाड हो ना हो अगर हम किसी से चड़ गए है तो उसकी किसी भी हद तक जाकर निंदा करेंगे मत कीजिए शनी राहू बहुत बुरा फल देंगे सूरे कमजोर होगा और सूरे जब कमजोर होगा पता प्रतिष्ठा पैसा प्यार इन सब पर बुरा इसांचाना की कोशिष करें एक और चीज इशनी मदा आप एक्स की पुझा कर सकते हैं वो कीजिए वाई की पुझा करते हैं तो वो हमारे लेकिन इक्स वाला वाई वाई वाला के या एकक्स की पूझा पर या उसके ईश्वर पर ना इवल दूस्तित अज़ों plant नंगली न इश निंदा करने से बचिए आप नहीं तो मान के चलिए सूरे और ब्रस्पति और चंद्रमा ये आपको जीवन में कभी ना कभी बड़ा संकट उपन जरूर करें लिखके रख लीजिए 99.99% नहीं 100% एक और चीज़ का आपको दिहान रखना है यदि आपके नाखूनों पर बहुत ज्यादा चमक आने लगी है और आपके नाखून काले से पढ़ने लग गए हैं तब आप उसको इग्नोर बिलकुल मत कीजिएगा अपने हॉर्मोन का टेस्ट कराईए और अपनी लाइफ को डिस्प्रिन करना शुरू कीजिए अन्य था ये आगे जाकर निस्चित रूप से बड़ी समस्या देंगे इलाज भी कराना पड़े तो करा लीजेगा तेर सही सही लेकिन चीज़े ठीक होंगी नाखुनों के बाद से ही मुझे याद आया कि नाखुनों के नीचे आप देखते होंगे चंदर्मा की आकरती सी बनती है आदे चंदर्मा की आकरती बनती है यह हैं चंद्रमा की आकरती जितनी बड़ी होगी उतना अच्छा है और जितनी छोटी होगी उतना कम अच्छा है अगर नहीं है तो आपको इसे इगनौर नहीं करना है आपको क्या करना है अकरोट खाना शुरू करना है प्राणायाम करना शुरू करना है जल्दी सोना है और जल्दी उठना शुरू करना है इसे इग्नॉर करने का बुरा प्रभावन पढ़ेगा साथी साथ इसके साथ आपको अच्छे सोच और विचार वारे लोगों की संगत में बैठना है ऐसे ही कुछ और बाते हम बात कर रहे हैं कि कुछ काम कभी नहीं करने हैं कुछ कामों को कभी इग्नॉर भी नहीं करना है अन्यता नुक्सालों का जैसे घर में यदि आपके जाले लगातार बनते चले जा रहे हैं तो जाला स्वेम चुटाएं और बहुत जादा जाले यदि बन रहे हैं और आप परशान हो चुके हैं तो जाला चुताने के साथ साथ अपने घर में कायत्री का यग ग्यारा दिन तक लगातार करना शुरू करें ठीक है चीजें उसके बाद ठीक होंगी लेकिन ये यग जो करेंगे सामगरी अति उत्तम होनी चाहिए आम की लकडी का ही उप्योग करेंगे तो जाद अच्छा है यदि आप पहाडों पर रहते तो देवदार की लकडी का भी प्रियोग कर सकते हैं इसके साथ साथ आप खेर की लकड़ी का भी प्रियोग कर सकते हैं, लेकिन आम की लकड़ी स्रेष्ट रहेगी, इसके साथ साथ जो भी सामगरी का आप उप्रियोग करेंगे, उसमें गाय मता का घी अवश्र होना चाहिए, तिल और पंचमेवा ज़रू डालिएगा, बस देख प्रिशानी नहीं आए, एक और चीज, तूटी हुई प्रितमाएं अपनी पूजा में कभी मत रखे, भई हर चीज की एक आईयो होती है, कोई भी प्रितमा हो, कोई भी चित्र हो, एक समय के बाद तूट सकता है, गल सकता है, उसमें कोई परिशानी हो सकती है, और कुछ नह जती से वो तूट सकता है, हर्जीस की अपनी एक आई हुए, लेकिन तूटी हुई प्रितमा अपनी पूजा में कभी मत रखेगा, उसकी पूजा मत कीजेगा, यह बड़ा कठिन है, प्यार हो जाता है, लेकिन फिर भी मन को मार कर आपने बदलना है, लेकिन एक गड़बड य कि हम अपने चित्र जो होते हैं, देवी देवताओं के, अपने पूजा घर की जो पृतिमाएं होती है, जब वो खराब होती है, तो किसी पेड़ के नीचे ले जाकर छोड़ देते हैं, किसी मंदिर में पेड़ के नीचे ले जाकर रख देते हैं, यह महापाप है, मत कीजे अगर मिट्टी की हैं तो पानी में डाल दीजें, हफते-दस-दिन यह पूरी तरह घुल जाएंगी, उसके बाद उस पानी को पेड़ों में डाल कर सीज़ दीजें, ठीक है, अगर वो पत्थर की हैं, तो ऐसी किसी जगा पर ले जाएंगे, जहाँ पत्थर को क्रश करके उसक और उसको यग में उसके आउती दे दीजे। लेकिन हम नदियों में जाकर फेक देते हैं, पेडों के नीचे फेक आते हैं, मंदर के पेड के नीचे रखे आते हैं, ये खलती कभी भी भूल कर मत कीजेगा आज के बाद। मैं आपको फटप से लेकर मार्स तक का जो समय है, इसमें कोई भी निया कार्य मत कीजेगा, कोई बड़ा निवेश मत कीजेगा, कोई बड़ा मंगल कार्य मत कीजेगा, अनेथा नुकसान हो सकता है। उसके बाद का समय यानि एप्रिल, माई, जून ये समय जो है, ये आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा, इसमें आपकी परिशानियां धीरे-धीरे सौल्व होने लगेगी, लेकिन इस वक्त से लेकर मार्स तक का समय ऐसा है, इसलिए बहुत दिहान से चलने की ज़रूरत है, बहुत सोंच समझ कर चलने के आवश्रकता है। साथानी बरतनी, एक तो वाद विवाद से मचनी की कोशिश कीजिएगा, और रिष्टों को बहुत अच्छे से निभाईएगा, नहीं तो किसी रिष्टे में दरार आ सकती है। साथी साथ, यदि आप किसी नई जगा पर मजबूरी वश्च चले भी गए हैं, तो बहुत लोग प्रफाइल रखेगा और अपनी वाड़ी पर विशेश नियंतर रखेगा, अन्य था, वहाँ आपको परशानी हो जाएगी, उपाई क्या करेगे। माता जी से एक चांदी की थोस गोली आज अपने गले में धारर करवा दीजे। ठीक है, चांदी की थोस गोली मिल जाएगी आपको शाम तक, कोई चंता की बात नहीं है। उसे चांदी की चेन में या सफेद रंग के धागे में माता जी या बड़ी बहन या बड़ी भावी के हाथ से अपने गले में धारर कर लीजे। इसके साथ एक और उपाय करना होगा, रोजाना, इश्ट, गौमाता, मता-पिता, गुरू, इनको भोग लगाए बिना या इनको भोजन दिये बिना आप कुछ भी गधर नहीं करेंगे। बस ये उपाय कीजे, अराम से वक्त निकल जाएगा। आप कभी मत कीजेगा। और वो है, जब दोनों वक्त मिल रहे हों, तब सोना एवाइड करें, खासतोर से शाम को। मैं जानता हूँ, आज बहुत चीजों में बड़े बदलाव आ चुके हैं, बहुत सारी विवसाइक गतिवदियों में बहुत सारी बदलाव आ चुके हैं, और नाइच्छिफ्ट करने वादे लोगों को शाम को सोना मजबूरी है, लेकिन फिर भी, यदि कोई मजबूरी न मकर कुमबहर मीन राशी का हाल, बिना पूछे या बिना आग्या लिए, कभी भी किसी के जूते चपल मत पहन के घर आईए, बड़े बुरे परिणाम निकलते हैं, ये ध्यान रखे हमेशा, कभी-कभी अंजाने में भी ऐसा हो जाता है, कोई बात नहीं नंगे पाओं आ जा जाते हैं, मेरे चुर्चुके हैं, मेरे गायब हो गएं, आपके पहन जाएं क्या, आग्या लेकर पहन के आवें, बिना आग्या लिए, किसी के जूते चपल पहन के घर कभी मत आना, इसका परिणाम अच्छा नहीं निकलता, तो आशा करता हूं कि ये सारी बाते आपने बह का एक विचार बताता हूं, वो कहते हैं, कभी भी ऐसे व्यक्ति से मित्रता मत कीजिए, जो प्रतिष्था में आपसे बहुत कम या बहुत ज्यादा हो, क्योंकि उससे मित्रता आपको खुशी नहीं देगी, बड़ी गहरी बात है, इसे ध्यान से सोचिए, आपका दिन शु हो, इस कामना के साथ आपसे विदा लेता हूं, खुश्याद जरूर बाटिएगा लोगों में, और जो काम मैंने करने को मना किया है ना भी, कभी मत कीजिएगा